हेलो एव्रीवन वेल्कम टू आर्डिस्टर लाइब्रेरी आएं डॉक्टर खुशिसाहू एंड यसा क्या आप जानते हैं हम लोगों ने आयवे द्रीक बिसीज की क्विक रिवीजन स्रीज स्टार्ट किये थे जिसमें मैं शोतस वाइस बिसीज डिसकस कर रही हूँ और रक् रक्तपित व्यादी को मौडर्ण में हैंडिस से कंप्यार किया गया है इसके पहले मैं बोलूँगे कि प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको इस सारी चीजे कैसी लगती है ताकि मैं आगे भी इस तरीक के वीडियो आपके लिए लाती रहूं रक्तपित रक्तपित फढ़ने से पहले हमें एक इंपोर्टेंट कोटेशन इसका देखते हैं चरक्चिकित सस्थान की फोर्थ चैप्टर में फिफ्ट नंबर की श्लोक में बोला गया है महागदम महावेगम अग्नीवत शीक्रिकार आचा चरक ने बोला है रक्त पित महागद यानि गद मतला होता है व्यादी तो एक महान भयांकर व्यादी है महावेग के साथ अगनी की तरफ शीक्रिता से फैलती है तो ये कोटेशन पूछा जाता है किसके लिए कहा गया है दैन आता है निदान तो इसमें निदान में और शुष्रत उत्तर तंत्र 45 के 3 से 4 नंबर की स्लोप में यहाँ पर वर्णन किया गया है जिसके आप हिंदी लिख सकते हैं जैसे कि ओशन तेक्षन शार अमले लवन और कटू पनार्तों का अधी सेवन विदाही अन्यपान सेवन अति आतप यानि बहुत जादा धूप का सेवन बहुत जादा वायू का सेवन अधिक पैदल चलना अधिक व्यायाम करना शोग भय अधिक मानसे खेटू और दूद के साथ लवण वा शार युक्त शाक का सेवन ौली सरशब लहसुन सुरा सौवी रख का अधी प्रयोग और दूद के साथ अमले द्रभ्यों का सेव बट हमारे लिए यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट शोक होता है वो आचा चरक ने चिकित्सस्थान के फोर्थ चैप्टर में एथ नंबर के शोक में यहाँ पर रक्त पित्त के साथ संयुक्त रहता है और रक्त और पित एक दूसरे में मिल जाते हैं दोशनात यानि इसमें पित्त के द्वारा रक्त की दुष्ठी होती है गंध वर्णियों सामान्यात यानि रक्त एवं पित्त सामान गंध एवं वर्ण के होते हैं अर्थात दोश पित्त एवं दूश रक्त सामान गंध वर्ण होने की कारण इसका नाम रक्त पित्त है तो यह चाप्टर का 7 से 8 तंबर का श्लोक जू है वो याद करना है इसके अलावा भी शुशुद ने उत्ता तंत्र में वर्णन किये हैं बड़ वो इंपोर्टेंट नहीं होतना बहुत इंपोर्टेंट ने थर्ड लाइन इसकी मैं आपको एक्स्लेन करती हूँ वर्णित निदानों के सेवन से बड़ा हुआ पित जब अपने स्थान से निकलकर रक्त धातु को प्राप्त होता है तो वह पित रक्त से उत्पन होने की कारण उस रक्त में जाकर अधिक रूप में प्रवध हो जाता है और से दूशित कर देता है यानि जब हम निदान सेवन करेंगे तो यहाँ पर पित्थ धातु दूशित होंगी वह बढ़ी हुई पित्थ это उस्च सब्सक्राइब새 में इन्पलावर्द्थ सरकी से उश्मा से मा साधी धातुए जो है वो द्रव रूप में निकलने लगती है जो थर्ड नंबर की पॉइंट में आपको बोली तस जो उश्मना ज्रवो धातुर धातुर प्रश्चिते यानि उस पिट्ट वढ़े हुए पिट्टी की उश्मा की वज़े से जो अन्य धातुए ह है वो द्रव फॉर्म यानि लिक्विट फॉर्म में कनवर्ट हो जाती है तो लिक्विट फॉर्म में कनवर्ट होने की वज़े से यहां पर रख्त वाहिनियों में रख्त की व्रद्धी हो रही है तो रख्त की व्रद्धी होने की कारण रख्त की अतिप्रवत्ती होने लग कि निदान सेवर, पित प्रकुपित, पित के द्वारा रक्त प्रकुपित, रक्त की अधिक प्रध्धी, पित की उश्मा से मास और निधातों का द्रव रूप में परिवत्धन होना, रक्त बाहिनियों में रक्त की अधिक प्रध्धी होने से, रक्त का उर्जो और अधो मार् क्या होता है प्रबत्ती होने लगती है उसे हम रख्त-पित कहते हैं नहीं आता है संप्राप्ति घटक दोश यहां पर पित्त-प्रधान होगा दूर्श होगा रख्त शोतस रख्तवा शोतस involved है अधिश्ठान विकॉस रख्त यहां पर यक्रत और प्लीहा और शोत दुष्ट में संग और विमार कमन तैन आता है पूर्ग्रूप तो पूर्ग्रूप में शुष्ट उत्तर तंत्र का 45 चप्टर के 8 नंबर का श्लोक और चरक निदान स्थान की सेकेंड चेप्टर का 6 नंबर का श्लोक जो है आप याद कर सकते हैं बट हमारे लिए इस पेश्टी जो है इसमें आपको दो पॉंट स्पेश लियाद रखने हैं कंट दुमायनम वमी और लोग घंदिश निश्वास याने पूर्वरूफ क्या होंगे तो सदन अंग साथ मैलिए सुस्ति सी लगेगी शीत कामित्वम शीत सेवन की ख्षा कंट दुमायनम वमी याने कंट से धुआ न करने की प्रतीति लोगंदिश याने वमी याने वमन होना लोगंदिश निश्वास याने स्वास लेगा रखती तो उसको अशा लगेगा यह आईरन मेटल स्मेर आ रही है तो यह सारे जो है पूर ग्रूप रख्ट पित्तिके कहे गए हैं यहां पर हमें सहीताओं में सामान क्लाσιफिकेशन किया गया है साथ में दोशों के साबसे वारतच पित्तश कफश द्वन्दच और सन्नी पातच और तीफ में ओर्ध्व अध्व और तिर्यारॉप रखत पित्त्य तो यह तीन अच्छा अमारे लिए इंपोर्टिंट है और सबसे पहले हम कोशिश करेंगे कि बहुत नॉर्मल सी बात है यह उतना अच्छा अमारा प्रजेंटेशन नहीं शो करता तो यहां पर आप यदि भेद अनुसार लक्षन लिख रहे हैं तो अधुरक्त पित और उभाय रक्त पित के लक्षन लिखिए जैसे कि अधुरक्त पित में क्या होता है कफ का इस बात कानुवन्द होगा और यहां पर गुदा, मेडर, योनि, मार्ग से रख्त प्रवत्ति होती है और जो भी शवित, रख्त है स्वर्ण, शाब, अरुण, रूख्ष और तनु, फेनिल वर्ण होगा दैन आता है उभै रख्त पित तो उभै रख्त पित में दोनों मार जयाने उर्धो रधो मार्ग दोनों से प्रवत्ति होती है और जो रोन कूफ है हमारे शरीर के hair follicles हैं उससे भी रख्ट की प्रवत्ति होती है और रख्ट जो है वो श्याम, इसनिकद, पिछल, तनों और फेनलवन का होता है इसका चिकित्सा का quotation बहुत important है प्रतिमार्गम चाहर्णम रक्त पित्तम विदियते यहां पर हम प्रतिमार्ग चिकित्सा करते हैं प्रतिमार्ग मतला है यह किसी को उर्ध रक्त पित्त है उपर वाले यह उतसु से bleeding हो रही है तो उसमें हम नीचे का process यानि विरेचन करवाए और अधोर्ग्त पित्त यानि नीचे से bleeding हो रही है तो उसे हम वमन करवाएंगे तो opposite चिकित्सा होती है उसले से प्रतिमार्ग चाहर्णम रक्त पित्तम भी दिये यह कोटेशन में याद करना है लास्ट पॉइंट आता है साध्य साधिता उर्ध रक्त पित्त साधी होता है और अधोर्ग्त पित्त याप्य होता है और उभय रक्त पित्त विरुद्द उपक्रम होने के कारणा साधी होता है विरुद्द उपक्रम मतलब यहाँ पर हम विरेचन करवाएंगे तो उपर वाली व्याजी तो ठीक होगी लेकिन नीचे वाली बढ़ जाईगी और यदि सब्सक्राइब होने की कारण उभय रक्त पित्त असाधी होता है तो यह हमारा पूरा कोई क्रिविजन सीरीज थी रक्त पित्त की होप कि आपको समझ में आया होगा प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं इसके करेक्टे विद आर्डिस्ट लाइब्रेरी फॉर मोर व